Hello everyone, welcome to our channel Education Hotspot. So this video is for all IGNOU MA Sociology student. एक कॉमन डाउट मैं यहाँ पे इस वीडियो में एड्रेस कर रही हूँ। बहुत से स्टूडेंट यहाँ पे Paid Classes के रिगार्डिंग उनके डाउट है, like they wanted to ask that कि किस तरीके से आप इनरोल कर सकते हो Paid Classes में, क्या प्रोसीजर है। तो मैं कुछ चीज़ें क्लियर कर दूँ because कई बार बच्चे बाद में ये डाउट रेज करते हैं। पहली बात तो Paid Classes में ऐसा नहीं है कि unit 1, unit 2, unit 3 हर सब्जेक्ट की डिटेल में कवर है। मैंने सारी यूनिट्स नहीं कवर कराई हैं। Paid Classes में आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर हैं। जैसे यूट्यूब पे हम एक टॉपिक को एक्सप्लेन करते हैं तो विद नोट Paid Classes में आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर हैं, राइट right? जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें M S O zero zero two की, तो वहाँ पे उसके रिगार्डिंग रिसर्च क्या होता है, रिसर्च के टाइप क्या है, हर्मेन्यूटिक्स क्या है, सैम्पलिंग क्या है, प्रोबेबिलिटी नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग क्या है, ये जैसे टॉपिक्स हैं। ये सारे टॉपिक्स जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, जो बहुत ज़्यादा हद तक कॉमनली पीवाईक्यू में पूछे गए हैं, या जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, या जो ऐसे टॉपिक हैं जो बहुत कॉमन नहीं है, जनरल नहीं है, डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड है, वो मैंने वहाँ पे कवर कराने की जो है उस वे में मैंने आपकी इस Paid Classes को कवर कराया है। Minimum 20 topic each and every subject के आपको मिलेंगे। बाकी अगर किसी टॉपिक में डाउट आता है तो आप लोगों के पास बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं मुझसे कॉन्टैक्ट करने के, डाउट को मेरे तक पहुंचाने के, और आई विल ट्राई कि मैं उस डाउट को जल्द से जल्द क्लियर करूँ। और मोस्टली मैं uh, आप लोगों के डाउट को तुरंत रिजॉल्व करती भी हूँ। जो स्टूडेंट लाइक ऑलरेडी कनेक्टेड है, दे नो कि डाउट, अगर कोई भी डाउट आप पुट करोगे तो उसको टाइमली रिजॉल्व भी कर दिया जाएगा। तो यस, सबसे पहली बात Paid Class में ये चीज़ें अवेलेबल हैं। दूसरी चीज़, Paid Class में इनरोल करने के लिए आपको करना क्या है, आपको Education Hotspot का ऐप इंस्टॉल करना है। आप प्ले स्टोर पे जाओगे, Education Hotspot टाइप करोगे, ऐप मिलेगा, आप डाउनलोड कर लीजिए। अब क्वेश्चन आता है कि जो iOS यूज़र हैं, जो एप्पल का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, वो कैसे कर सकते हैं। laptop में डाउनलोड हो सकता है क्या? आप laptop में देख सकते हैं? बिल्कुल देख सकते हो। कैसे होगा ये चीज़? आप देखिए, laptop में Education Hotspot टाइप नहीं कर सकते। तो एप्पल के फ़ोन की अगर हम बात करें तो जब आप ऐप स्टोर पे जाओगे, ऐप स्टोर पे आपको टाइप करना है, सर्च करना है क्लास प्लस। आप क्लास प्लस सर्च करोगे, वहां पे आपसे क्लास प्लस आपने इंस्टॉल करा, उसके बाद लॉगिन का ऑप्शन आएगा। लॉगिन में वो आपसे ओ आर जी कोड पूछेगा। ओ आर जी कोड में आपको टाइप करना है X F O E A M. I am repeating it again, X F, जिसका सिंपल एंड्रॉइड फोन है उसके लिए तो सिंपल है, प्ले स्टोर से Education Hotspot इंस्टॉल करो और कोड्स दिख जाएंगे। एप्पल फोन के यूजर के लिए आपको ऐप स्टोर पे जाना है, क्लास प्लस इंस्टॉल करना है। लॉगिन के ऑप्शन में वो पहले आपसे ओ आर जी कोड पूछेगा, तो आपको डालना है ओ आर जी कोड में X F O E A M. ये आपने डाला, उसके बाद आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर डालना है, आपके फ़ोन पे ओ टी पी आएगा और आप डायरेक्टली ऐप को देख सकते हो। वहां पे आपको ऐप Education Hotspot ही शो होगी और हमारे कोर्सेज वहां पे आपको विजिबल हो जाएंगे। अब बात आती है कि जिनको laptop से यूज़ करना है, laptop वाले स्टूडेंट भी laptop पे क्लास प्लस सर्च करेंगे। क्लास प्लस में वहां आगे जाके आपके पास लॉगिन ऑप्शन आएगा। लॉगिन में आपको ओ आर जी कोड डालना होगा। ओ आर जी कोड में अगेन आप X F O E A M type करेंगे और उसके बाद आप जो है अपना फ़ोन नंबर डाल के ओटीपी टाइप करके आप लॉग इन कर लेंगे। अब वहाँ पे आपको कोर्स दिख जाएँगे। दो फुल फ्लेजेड कोर्स है IGNOU M A sociology first year second year. तो फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट फ़र्स्ट ईयर में एनरोल कर सकते हैं, सेकंड ईयर के स्टूडेंट सेकंड ईयर में एनरोल करेंगे। वहाँ पे आपको सब्जेक्ट वाइज वीडियोज और उसके नोट्स जो हैं वो मिल जाएँगे। तो that's how. Course price की अगर बात की जाए तो that is eight hundred, around eighty to hundred videos आपको मिलेंगी। वीडियोज ऐसी बहुत बड़ी नहीं रहने वाली है कि आपको लगेगा कि क्या हम एग्जाम तक खत्म करेंगे। टॉपिक से आठ दस मिनट की वीडियो है, अगर वीडियो देखनी है तो वीडियो देखिए। अगर आपको लगता है कि आप नोट से पढ़ के ही सब कुछ खुद से समझ लेंगे तो वहाँ पे नोट्स अवेलेबल है, आप वीडियो मत देखिए, अपना वो टाइम बचाइए और आप नोट्स रीड कर लीजिए, right. So this is the thing जो सबको कंफ्यूजन आ रही थी। मैंने सोचा एक छोटी सी वीडियो बना के सबका एक साथ ही डाउट क्लियर कर दिया जाए, सो that अलग अलग ये डाउट ना क्लियर करना पड़े। इसके अलावा किसी क्वेश्चन में, किसी टॉपिक में डाउट है तो you are more than welcome. आप लोगों के डाउट बिल्कुल वेलकमिंग, बिल्कुल वेलकमिंग है। बिल्कुल एग्जाम टाइम है, सर पे एग्जाम है, वन मंथ अराउंड यहाँ पे बचा है, वन मंथ से भी कम टाइम हमारे पास बचा है एक्चुअली। दस से पंद्रह दिन यहाँ पे एग्जाम के लिए प्रेशर है। लास्ट टाइम पे ही हम ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करने की कोशिश करते हैं एंड it's high time, अब तो पढ़ना ही पड़ेगा। एग्जाम से एक दो दिन पहले आप एकदम पैनिक करोगे तब क्या होता है ना कि तैयारी फिर भी कर सकते हो, कुछ टॉपिक प्रिपेयर कर सकते हो, बट वो पैनिक की सिचुएशन में जितना आप अच्छे से कर सकते हो ना वो भी नहीं हो पाता है। तो अभी अगर आप डेली आधा एक एक घंटा भी पढ़ोगे, मैं मानती हूँ कुछ लोग बिजी हैं, कुछ लोग किसी और एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कुछ एग्जाम क्लैश कर रहे हैं, बहुत सारे इशूज़ आपके साथ हैं, बट अगर आप आधा एक घंटा भी निकाल पाओगे, फॉर एग्जाम्पल खाते टाइम आपने वीडियो प्ले करके रख दी, खाना खाते हुए आपने वीडियो प्ले कर ली है, या आप फॉर एग्जाम्पल वॉक ले रहे हैं, या आप ऑफिस जाते हैं तो आप ट्रैवल करके कहीं जा रहे हैं तो आपने ट्रैवलिंग के टाइम पे ही कुछ कंटेंट सुन लिया, तो भी आप इस तरीके से अगर एक डेढ़ घंटा मैनेज कर लो अगर दिन में, तो भी आप एग्जाम तक काफ़ी चीज़ें कवर कर सकते हो। आपको पता है M S O one, three और फोर में टाइम नहीं है, फर्स्ट ईयर की मैं बात करूँ। इसी तरीके से सेकेंड ईयर में भी कुछ एग्जाम में गैप है, कुछ एग्जाम में गैप नहीं है, तो जिनमें गैप नहीं है उनको पहले कवर कर लो। फर्स्ट ईयर में जैसे M S O zero zero two last में, आप उसको भी पढ़ो ही मत ना, उसके कंटेंट को भी छोड़ के चलो, बाकी जो तीन पेपर है उनको कवर कर लो, और फिर उसके लिए इतना टाइम है, बाद में एक ही सब्जेक्ट रह जाएगा उसको तब डील करना, अभी उसका एक भी कंटेंट मत देखिए। तो थोड़ा सा स्मार्टली आपको भी लास्ट टाइम पे पढ़ना है, एंड आप सब लोग बहुत स्मार्ट इनफ हैं, इतना आप सबको पता है कैसे पढ़ना है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। या पढ़ाई से रिलेटेड, टॉपिक से रिलेटेड, कैसे क्या पढ़ना है, लिखना है, इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। I will try to resolve that. That's all for this video. Thank you everyone, all the very best for your exam. पढ़ते रहिए and I am here with you in this journey. और जो बच्चे यूजीसी नेट देने वाले हैं उनके लिए भी चैनल पे बहुत जल्दी काफ़ी कुछ चीज़ें आने वाली हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट इनिशिएटिव रहने वाला है with regard to UGC NET sociology, जो अपकमिंग एग्जाम देने वाले हैं या फिर जो आगे फर्दर ईयर में एग्जाम देने वाले हैं। Thank you everyone.